जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम। अच्छा, ये जो वीडियो है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Hardyweinberg Law क्या होता है और ये Hardyweinberg Law से रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। फाइन, जैसे देखें, देखिए हार्डी और विनबर्ग ये दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने Population Genetics पर एक्सटेंसिव स्टडी किया था और वो स्टडी करने के बाद से उन्होंने लॉ जो दिया था उसको Hardyweinberg Law कहते हैं। अभी Hardyweinberg Law क्या कहता है स्टूडेंट्स, आइए समझते हैं। देखो, Hardyweinberg Law कहता है कि मेरे पास अगर एक सपोज मेरे पास अगर एक पॉपुलेशन है और उस पॉपुलेशन में मैं किसी भी कैरेक्टर को ले रहा हूँ, तो वो जो कैरेक्टर होगा ना उसकी अलीलिक फ्रिक्वेंसी हमेशा सेम रहेगी। मतलब जैसे मान लो कि मैं एक पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन में मैं एक कैरेक्टर की बात कर रहा हूँ, वो कैरेक्टर क्या है कि उसके दो अलील है, टॉलनेस का एक कैपिटल टी है डोमिनेंट अलील है, दूसरा स्मॉल टी है रिसेसिव अलील है। कैपिटल टी वाले इंडिविजुअल्स जो इसका जो अलीलिक फ्रिक्वेंसी है ये है सेवेंटी परसेंट और स्मॉल टी की अलीलिक फ्रिक्वेंसी है ये है थर्टी परसेंट। तो हार्डी और विनबर्ग के अनुसार ये हमेशा ऐसे ही रहेगा, seven is to three ratio में रहेगा। जैसे मान लीजिए टू थाउजेंड इलेवन में ये जो सेवन, ये जो कैपिटल टी वाले थे वो सपोज थे सेवेंटी थाउजेंड इंडिविजुअल, है ना, और ये थे थर्टी थाउजेंड इंडिविजुअल। तो मैं अगर एक हज़ार साल बाद देखता हूँ तो ये अलीलिक फ्रिक्वेंसी हो सकता है कि ये सेवन हंड्रेड हो जाए और ये थ्री हंड्रेड हो जाए, लेकिन इनका रेशियो जो है ना seven is to three ratio हमेशा एक ही रहेगा, है ना। The allelic frequency, देखिए क्या लिखा है, the allelic frequency in a population are constant from generation and generation. ठीक है, ये हमेशा बिल्कुल सेम रहेगा। अब क्या है कि कोई भी पॉपुलेशन होता है उसमें जो जितने भी जीन्स होते हैं ना, उन सारे जीन के सम को हम लोग कहते हैं जीन पूल, है ना। What is gene pool? कोई पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन के अंदर जितने भी जीन्स हैं plus their allele, their allele, genes और उनके अलील के सम को हम लोग कहते हैं जीन पूल। तो कोई भी पॉपुलेशन होता है उसका जीन पूल जो होता है ना कांस्टेंट होता है, है ना। और हार्डी और विनबर्ग के अकॉर्डिंग उसका जो जीन पूल हमेशा इक्विलिब्रियम पे होता है, है ना। एक बात उन्होंने और कही कि किसी पॉपुलेशन में किसी कैरेक्टर के अलील का जो सम होता है ना वो एक होता है। कैसे आप समझिए, जैसे मान लो कि मैं एक कैरेक्टर ले रहा हूँ, वो है हाइट का। अब इसके दो अलील है, एक है कैपिटल टी और दूसरा है स्मॉल टी। तो हार्डी और विनबर्ग के अकॉर्डिंग क्या है कि ये जो कैपिटल टी और स्मॉल टी है इसका सम क्या होगा, एक होगा।
है ना। अब इसी को मैं दूसरे तरीके से देखता हूँ। जैसे मान लो मेरे पास एक पॉपुलेशन है, है ना, उस पॉपुलेशन में कोई कैरेक्टर जो है उसका डोमिनेंट अलील है पी, है ना। ये कौन सा अलील है? किसी भी कैरेक्टर का उसका डोमिनेंट अलील है पी, है ना, और उसी कैरेक्टर का रिसेसिव अलील जो है वो है क्यू। अलील, अलील तो समझते हो ना आप लोग क्या होता है? Allele is alternative form of a gene. अब डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, अगर मान लीजिए कि वो डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है तो क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है? हो सकता है पर्सन जो होगा वो होमोजाइगस डोमिनेंट होगा, तो इस कैरेक्टर का अगर होमोजाइगस डोमिनेंट होना होगा तो वो पर्सन क्या होगा? P P. या फिर हो सकता है वो रिसेसिव होगा, तब वो क्या होगा? क्यू क्यू, अगर डिप्लॉयड है तो। और अगर वो हेट्रोजाइगस होगा तो क्या होगा? पी क्यू, है ना। यही तीन पॉसिबिलिटी तो है ना। अब देखिए हार्डी और विनबर्ग के अकॉर्डिंग क्या है कि सम किसी भी कैरेक्टर का जो होगा, अलील का जो होगा वो वन होगा। अब इसी चीज़ को मैं थोड़ा अलजेब्रा से प्रूफ करता हूँ, दोनों तरफ से स्क्वायर लेता हूँ तो ये इधर वाला क्या हो गया, P plus Q whole square is equal to one square, है ना। फिर इसी को क्या है, ये P square plus two P Q plus Q square is equal to one. अब हार्डी और विनबर्ग के अनुसार ये पी स्क्वायर जो है ना, ये इंडिकेट कर रहा है उस पॉपुलेशन के होमोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टर को, और क्यू स्क्वायर जो है वो वहां पर जो भी रिसेसिव इंडिविजुअल्स हैं उनको इंडिकेट कर रहा है, और टू पी क्यू उस पॉपुलेशन का जो हेटेरोजाइगस डोमिनेंट इंडिविजुअल्स हैं उनको डिटेक्ट कर रहा है, उनको बता रहा है। अब इसको एक क्वेश्चन से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लो कि मेरे पास एक पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन, उस पॉपुलेशन के अंदर जो डोमिनेंट अलील है, किसी भी कैरेक्टर का डोमिनेंट अलील जो है वो है 0.3, तो रिसेसिव की अल-, अलीलिक फ्रीक्वेंसी क्या होगी, रिसेसिव अलील की अलीलिक फ्रीक्वेंसी क्या होगी? तो वेरी सिंपल, किसी भी पॉपुलेशन के अंदर किसी भी कैरेक्टर का जो अलीलिक फ्रीक्वेंसी का जो सम है वो क्या है, वन होगा। मान लो कि ये डोमिनेंट वाला P है, ये 0.3 है, तो 0.3 plus Q is equal to one, तो Q is equal to 0.7, है ना। तो रिसेसिव अलील की अलीलिक फ्रीक्वेंसी क्या होगी, 0.7। अगर इसी पॉपुलेशन में हमसे पूछा जाए कि इस पॉपुलेशन में होमोजाइगस डोमिनेंट इंडिविजुअल, कौन से इंडिविजुअल, होमोजाइगस डोमिनेंट इंडिविजुअल की अलीलिक फ्रीक्वेंसी क्या है। तो होमोजाइगस डोमिनेंट क्या बताया था मैंने, P square homozygous dominant, Q square recessive और two P Q heterozygous dominant, है ना। तो होमोजाइगस डोमिनेंट मतलब पी स्क्वायर, और पी स्क्वायर मतलब 0.3 का होल स्क्वायर, और 0.3 का होल स्क्वायर क्या होगा, 0.09, है ना। फिर इसी पॉपुलेशन से पूछा जाए कि हेटेरोजाइगस डोमिनेंट का क्या होगा, तो याद रखना आप लोग, हेटेरोजाइगस डोमिनेंट होगा, हेटेरोजाइगस डोमिनेंट का क्या होगा, ये होगा two P Q, P Q नहीं सिर्फ टू पी क्यू होगा। तो two P Q means zero into three और zero into seven, zero point four two, है ना। फिर पूछा जाए कि इसी पॉपुलेशन के अंदर जो रिसेसिव इंडिविजुअल है, रिसेसिव इंडिविजुअल की अलीलिक फ्रीक्वेंसी क्या होगी, तो रिसेसिव इंडिविजुअल की अलीलिक फ्रीक्वेंसी होगी क्यू स्क्वायर, 0.7 का स्क्वायर कितना हुआ, 0.49, है ना। तो मेरे पास एक पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन में डोमिनेंट अलील की अलीलिक फ्रीक्वेंसी 0.3 है, तो उसके रिसेसिव अलील की अलीलिक फ्रीक्वेंसी क्या होगी? वेरी सिंपल, Hardyweinberg के लॉ के अकॉर्डिंग किसी भी कैरेक्टर के अलील का जो सम होता है वो 1 होता है, है ना। तो अगर मैं ये डोमिनेंट अलील को P मानता हूँ और रिसेसिव अलील को Q मानता हूँ तो P plus Q is equal to one. अब हमारे पास P already है, है ना, P already है तो Q निकालो, 0.7 आ गया। अब इसी पॉपुलेशन में पूछा जाए कि होमोजाइगस डोमिनेंट इंडिविजुअल का अलीलिक फ्रीक्वेंसी क्या होगा, तो होमोजाइगस डोमिनेंट इंडिविजुअल के अलीलिक फ्रीक्वेंसी क्या होगी? वेरी सिंपल, होमोजाइगस अलील का स्क्वायर कर दो 0.09 और हेटेरोजाइगस का टू पी क्यू मैंने बताया था 0.42, और अगर उसी में रिसेसिव इंडिविजुअल विजुअल की अलीलिक फ्रीक्वेंसी पूछी जाए तो, तो 0.7 का स्क्वायर 0.49, है ना। तो इस तरह से क्या है कि हम पता कर सकते हैं। मैं एक वीडियो और बनाऊंगा, उसमें कई सारे क्वेश्चन को लेकर के एक्सप्लेन करूंगा। तो ये है Hardy Weinberg Law. अब देखें पांच फैक्टर जो होते हैं आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि पांच फैक्टर जो हैं वो Hardyweinberg Law को डिसरप्ट कर देते हैं। मतलब उन्होंने जो इक्विलिब्रियम बताया था वो इक्विलिब्रियम डिसरप्ट हो जाता है, टूट जाता है, है ना।
और वो इक्विलिब्रियम टूटने का मतलब क्या है कि उस पॉपुलेशन के अंदर Evolution हो रहा है। यस यस, उस पॉपुलेशन के अंदर Evolution हो रहा है, उस पॉपुलेशन के अंदर चेंज हो रहा है। वो क्या है फैक्टर्स समझते हैं। देखिए सबसे पहले क्या है, gene migration and gene flow. मेरे पास ये एक पॉपुलेशन है, है ना, ए, दूसरा पॉपुलेशन है बी, समझ रहे हैं। ए में क्या है, कई सारे इंडिविजुअल हैं, कैपिटल आर स्मॉल are, और इसमें भी है। अब अगर बी पॉपुलेशन से कुछ इंडिविजुअल ए में चले जाएं या ए से कुछ इंडिविजुअल बी में चले जाएं, है ना, तो इसे हम क्या कहेंगे, जीन फ्लो कहेंगे, सॉरी जीन माइग्रेशन कहेंगे। जीन माइग्रेशन में क्या होता है, एमिग्रेशन होता है, इमिग्रेशन होता है, पॉपुलेशन में कुछ नए इंडिविजुअल जाते हैं, कुछ दूर जाते हैं। जैसे आप देखो ना, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि इंडिया के एक प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी जी, उन्होंने विवाह किया इटली में। और भाई देखो इटली का उनका जेनेटिक मेकअप तो अलग होता है ना, यूरोपियन होता है ना। अब विवाह करके लाए इधर, अब यहाँ पर उनके जो बच्चे हुए उन बच्चे के अंदर इंडियन जीन भी है और यूरोपियन जीन भी है। मतलब इंडियन पॉपुलेशन में क्या हुआ, नया जीन तो ऐड हुआ ना, तो ये जीन माइक्रो माइग्रेशन, ये जीन माइग्रेशन का क्लासिक एग्जाम्पल है। लेकिन दो पॉपुलेशन के बीच में अगर रिपीटेडली जीन का एक्सचेंज हो, रिपीटेडली जीन फ्लो हो, जीन का माइग्रेशन हो, तो अब हम इसे जीन फ्लो कहते हैं। दो पॉपुलेशन के बीच रिपीटेडली जीन का एक्सचेंज हो, इंडिविजुअल का एक्सचेंज हो, तब हम उसे क्या कहेंगे, जीन फ्लो कहेंगे। तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है, या तो पॉपुलेशन में नए अलील आ रहे हैं या फिर पॉपुलेशन से कुछ अलील जा रहे हैं, तो चेंज तो हो रहा है ना भाई, और चेंज हो रहा है तो जीन माइग्रेशन, अलीलिक फ्रीक्वेंसी ये चेंज कर देगा, जीन माइग्रेशन और जीन फ्लो। तीस next thing is that genetic drift. Genetic drift को ऐसे समझते हैं, what is genetic drift? Genetic drift is random loss of allele in population. What is this? It is a random loss of allele in population. मेरे पास एक पॉपुलेशन है, उसमें रेंडमली अगर किसी अलील का लॉस हो जा रहा है तो उसे हम कहेंगे क्या, उसे हम कहेंगे जेनेटिक ड्रिफ्ट। जेनेटिक ड्रिफ्ट को आप ऐसे समझो, जैसे मान लो मेरे पास एक पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन जो है कीड़ों का है, बीटल्स का है। अब उसमें एक कीड़ा जो है वो कैपिटल बी कैपिटल बी है, दूसरा भी कीड़ा जो है स्मॉल बी स्मॉल बी है, थर्ड भी कैपिटल बी स्मॉल बी है, फोर्थ भी यही है, है ना, fifth capital B capital B है, और यहाँ पर एक जो है स्मॉल बी स्मॉल बी है। मैं जा रहा था, गलती से मेरा यहाँ पे पैर पड़ गया, और पैर पड़ गया तो ये जो है ये मर गया, स्मॉल बी स्मॉल बी मर गया।
तो इस पॉपुलेशन से क्या हुआ, अब इस पॉपुलेशन की अलीलिक फ्रीक्वेंसी तो रेंडमली मैंने चेंज कर दी ना, तो यही है जेनेटिक ड्रिफ्ट। किसी पॉपुलेशन का अगर अलीलिक फ्रीक्वेंसी रेंडमली चेंज हो जाए तो उसको जेनेटिक ड्रिफ्ट कहते हैं, है ना। म्यूटेशन तो आप जानते ही हो, mutation in change in DNA. किसी पॉपुलेशन के किसी जी किसी के किसी ऑर्गेनिज्म की जीन अगर चेंज हो जाए, उसका डीएनए चेंज हो जाए, number of chromo change chromosome change हो जाए, या उसमें कोई भी चेंज आ जाए एक्स वाई जेड, तो उसको हम कहते हैं mutation. Change in DNA is mutation. तो चेंज अगर डीएनए में चेंज होगा तो अलीलिक फ्रीक्वेंसी तो ऑब्वियसली चेंज होगी ना, और अलीलिक फ्रीक्वेंसी चेंज होगी तो हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम है वो टूटेगा। फिर जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, आपको पता है कि गैमेट फॉर्मेशन के टाइम में मियोसिस होता है, और मियोसिस में जो प्रोफेज होता है, प्रोफेज के प्रोफेज के समय क्या होता है, क्रोमोजोम के बीच में जीन्स का एक्सचेंज होता है और नया कॉम्बिनेशन बनता है, और नया कॉम्बिनेशन बन रहा है तो अलीलिक फ्रिक्वेंसी तो चेंज हो रही ना भाई, तो रिकॉम्बिनेशन की वजह से भी अलीलिक फ्रिक्वेंसी होती है, चेंज होती है। फिर बात करते हैं नेचुरल सिलेक्शन की। आपको पता है कि जो हमारे डार्विन जी हैं, डार्विन जी ने कहा था कि हमारे पास अगर कोई एक पॉपुलेशन है तो उस पॉपुलेशन में समय के साथ जिन ऑर्गेनिज्म के पास बेटर कैरेक्टर होगा, मोर फिटनेस होगी, है ना, तो वो नेचर उनको सेलेक्ट कर लेगा, और जिसके पास इंफीरियर कैरेक्टर होगा वो धीरे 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 एलिमिनेट हो जाएगा। जैसे मान लो कि इस अर्थ का टेम्परेचर धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, तो जी जो एनिमल्स वो जो चेंज है उसमें अडेप्ट हो जाएंगे वो बच जाएंगे, और जो हाई टेम्परेचर में अडेप्ट नहीं हो पाएंगे वो धीरे धीरे समय के साथ एलिमिनेट हो जाएंगे। तो नेचर किसको सेलेक्ट कर रहा है? नेचर तो उसको सेलेक्ट कर रहा है ना जिसके पास बेटर कैरेक्टर है। तो अंत में अलीलिक फ्रिक्वेंसी तो चेंज हो रही है ना भाई, तो अलीलिक फ्रिक्वेंसी चेंज हो रही है तो नेचुरल सिलेक्शन वही करता है। Natural selection, recombination, mutation, genetic drift, gene migration and gene flow, ये हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम को तोड़ते हैं, और ये तोड़ते हैं तो ये इंडिकेट कर रहा है कि उस एरिया में Evolution हो रहा है, है ना। और वहाँ पर अगर Evolution हो रहा है इसका मतलब वहाँ का अलीलिक फ्रिक्वेंसी भी चेंज होगा। तो फाइनली इस वीडियो में हमने क्या देखा, हार्डी विनबर्ग, हार्डी और विनबर्ग ने कहा था कि कोई भी पॉपुलेशन है वहाँ के अलील की फ्रीक्वेंसी वो हमेशा सेम रहेगी, लेकिन पांच फैक्टर्स जो हैं ये पांच फैक्टर वहाँ की अलीलिक फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं। वो चेंज इंडिकेट हो रहा है कि वहाँ पर Evolution चल रहा है, है ना। फिर जो हार्डी और विनबर्ग के अकॉर्डिंग किसी पॉपुलेशन में आप किसी एक कैरेक्टर को ले रहे हो तो उसके अलील का सम जो होगा वन होगा, है ना। और उन्होंने दिया, जैसे मान लो कि कोई अगर एक कैरेक्टर है और उसका डोमिनेंट अलील पी है, रिसेसिव अलील क्यू है, तो पी स्क्वायर जो होगा वो उस पॉपुलेशन में होमोजाइगस डोमिनेंट इंडिविजुअल का होगा, और क्यू स्क्वायर जो होगा रिसेसिव वालों का होगा, और टू पी क्यू जो होगा, टू पी क्यू होगा ये हेटेरोजाइगस लोगों के लिए होगा।
टू पी क्यू किसके लिए होगा? हेटेरोजाइगस के लिए होगा। बाकी देखेंगे हम एक दूसरे वीडियो में, एक मैं पूरा वीडियो लाऊंगा जिस पे क्वेश्चंस बनाऊंगा, उस वीडियो को आप देख करके अच्छी तरह से Hardyweinberg Law को लर्न कर सकते हो। और Hardyweinberg Law से पूरी संभावना रहती है कि फोर मार्क्स का क्वेश्चन आ जाए। ठीक है, बाकी देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार।